Hello students, welcome to the socialize economy. आज से हम लोग स्राट करने वाले हैं economic classes. Economic में हम short short lectures बनाएंगे जिसे आपका revision होते रहे time to time. ठीक है? तो आज हम जो topic कवर करने वाले हैं वो banking and non-banking sector. तो हम लोग पहले देखते हैं banking होता क्या है और non-banking होता क्या है. banking मतलब ऐसे संस्थाएं, ऐसे sectors जिसमें हम लोग check issue करवाते हैं, check deposit करते हैं और check withdrawal करते हैं. इसमें हम लोग fix deposit करते हैं, FDI वगेरे जिसको हम लोग बोलते हैं, foreign direct investment और फिर ऐसी बहुत सारी इसमें accounts होते हैं, जैसे saving account होता है, current account होता है, recurring account होता है, ये सब टाइप के banking में accounts होते हैं. फिर हम देखेंगे कि banking होती क्या है, इसमें दो टाइप की banking होती है, एक private bank और एक public sector बैंक मतलब क्या, अब आप लोग को पता है, public sector अगर मैं किसी चीज के लिए बोल रही हूँ, किसी टम के लिए यूज कर रही हूँ, तो उसका मतलब ये होता है, कि more than 50% जो हिस्सेदारी होती है, वो government और इंडिया की होती है, और फिर एखनी government की होती है, तो वो होता है public sector, private sector में क्या होता है, ऐसी संस्था है, जिसका more than 50%, means 51%, more than 50% private holders के हाथ में उसकी shareholding power रहती है, उसको हम लोग बोलते है private sector, ठीक है, हम दब देखेंगे banking, banking, banking में जो public sector bank है, उसमें आप देख सकते है, SBA जैसे bank आते है, ठीक है, यह सब, और non banking sector में क्या होती है, जिससे cooperative society, cooperative society के बाद आते है हमारा नीधी fund, जिसको हम लोग BC बोलते है, तो यह सब जो होती है, वो non banking में आती है, ठीक है, next, हम यहाँ पे देखेंगे, banking sector, अब इसमें मैंने जैसे पहले ही दो बातों को डिवाइड कर दिया था, banking और non banking में, पहला यह banking आया कहां से, तो banking आया, RBI Act 1934 के था है, ठीक है, एक एक बनाया गया, जिसमें यह कहा गया कि, जो RBI है, Reserve Bank of India, उसके तार एक बनाया गया कि, जो Reserve Bank of India है, वो हमारे country का bank होगा, individual नहीं, country का bank होगा, उसी को बोलते है RBI, और RBI को हम लोग बोलते है, Banker's Bank, मतलब, Father of the All Other Bank, ठीक है, जितने भी छोटे बैंक से, इवन पब्लिक सेक्टर की भी जो बैंक है, SBA, वो भी क्या है, RBI क्या है, उसका फादर है, ऐसा बोला जाता है, क्यूं, क्यूंकि, RBI क्या करता है, पैसे को प्रिंट कर सकता है, और फिर यह क्या करता है, हमारे जितने भी इंटरनेशनली ट्रांजेक्शन होते हैं, उसकी यह देखभाल खटा, तो इसलिए इसको क्या बोलते है, बैंकर्स बैंक, अब RBI एक्ट है, 1934 में, फिर उसके तहट हमने स्ताफित किया, RBI, RBI के अंटर में, जितने भी इंटरनेशनली बैंका एक अलग-अलग सेक्टर में डिवाइड किया, फिर दूसरा है, ख्रेडिट एंड मॉनेटरी पॉलिस, अब शाक यह मुत्रा प्रनाल ठीक है, अब जैसे RBI कोई रूल निकालता है, कि हर एक बैंक के पास इतना डिपॉजिट होना चाहिए, सब्पोज कोई बैंक है, X, उसके पास है 100 रुपीज, तो 100 रुपीज में से उसके पास 50 रुपीज उसका डिपॉजिट होना चाहिए, तो वो क्या करेगा, बैंक जो और भी जैसे हम डेली जाते हैं, बैंक में डेपॉजिट करने, विट्रॉल करने और बहुत सारे काम होते हैं, तो उस पे वो करेगा, फिर आता है CRI, Cash Reserve Ratio, अब इसमें भी वही बात है, क्रेडिट में क्या होगा, आपके गोल्ड, ठीक है, गोल्ड होते है, बॉन्ड होते ह होते हैं, वो सब रखी जाती है, और Cash Reserve Ratio में, जैसे जिस तरह से हम लोग क्रेडिट को रखते हैं, उसी तरह से हम लोग कैश को रखते हैं, ठीक है, जैसे सर्टन अमाउंट हमने फिक्स कर दिया, RBI में, कि इतना अमाउंट आपको सेव करके रखना है, तो वो बैंक पटिक अब इसमें ऐसी होती है, जैसे कि तरलता, लिक्विडिटी का मतलब क्या होता है, तरल, ऐसे रेशो, या फिर ऐसी लिक्विडिटी, जो कि तुरल्थ हम उसको कैश करा सकते हैं, जरुरत पढ़ने पर, ठीक है, फिर RBI बोलता है, रेपो रेट डिसाइड होगा हर एक बैंक अब यह रेपो रेट क्या होता है, रेपो रेट उता है, जिसके तहत, RBI बैंकों को लोन देता है, सब्सक्ति किसी बैंक को जरूत है, आइसे यशी बैंक के एकजामपल लेते है, एसे यशी बैंक है, उसके पास कोई गया एक करोड रुपया विट्रॉल करने के लिए, ठी के पास 50 lakh ही है तो वो क्या करेगा फिर वो RBI जे कॉंटेक्ट करेगा और उनको बोलेगा कि आप मुझे 50 lakh दे दीजिए रेपो रेट की दर्शे और मैं आपको विदीन 14 डेज और वान वीक इसको रिटन कर दूगा तो RBI एक इंटरस्ट रेट ठीक है जिसको हम लोग इंटरस 6% आपको रेपो रेट की दर्शे हम लोग 50 lakh रूपीज 14 डेज के लिए दे रहे हैं ठीक फिर आता है CMM कॉल मनी मार्केट अब क्या हुआ कि RBI के पास थोड़े फंड की जरुरत होगी RBI को भी तो जरुरत पढ़ सबती फंड की अब वो क्या करेगा मार्केट से पैसे अब आप यह सोच रहे होंगे कि RBI तो फुदी पैसे चापता है तो वो कैसे पैसे ले सकता है लेकिन कुछ लिमिटेशन होती है जो आर्बे यह त 1934 बना उसमें कुछ लिमिटेशन है कि आप इतना इतना ही पैसे एक टाइम पर प्रिंट कर सकते हो उससे ज्यादा नहीं ब इसके पार्केट में डिस्ट्रिबूट करेंगे जिससे अर्बे के पास क्या एगा पैसे आजाएंगे और सिक्योर्टी जो बॉंड है गोवर्मेंट की वह पब्लिक यह फिर कोई इन्वेस्टर आ के उसको पर्चेस करेंगा तो इससे क्या हो जाएगा आर्बे के पैसे हम हम लोग कहीं नहीं से उसको अर्जस्ट करते दिक्या सबूसर एक आर दकास गोल्ड पढ़ा हुआ है वो क्या करेगा आर बगी सिक्यूर्टी यह और वह क्या करे यह आफ अब कहीं नहीं जाके नहीं कहा जाएगा अभ यह थोड़ी ना लेखे हर प्रभी आई तो वह क्या करेगा वही गोल्ड का मार्केट में देगा ठीक है मार्केट में डिस्टिम्यूट करने बार वह गोल्ड एक रेश्यो के रूप में उसको मिल जाएगी और फिर वह अमांट वह अपने जिस काम के लिए उसको चहिए पैसे वह तोर य्ज़ कर लेगा। फिर होटा है बेस रेट। बेस रेट, बेस रेट। चैलकूलिट कारते हैं वह कि रेटी बैंक के पास डेपॉसिट कितना है टोटल डेपोजिट अफ बैंक प्लस टोटल लोन अमाउंट टोटल लोन अमाउंट ठीक है टोटल लोन अमाउंट टोटल डेपोजिट, टोटल सी एरर, टोटल एसलर ये जितने भी है इनको एड़ करके वो क्या करेगा? सब्सक्राइब और बेस रेट हमेशा कैल्कुलेट होता है लास्ट इयर ठीक है अभी 2019-20 है तो इसका बेस रेट कैसे कैल्कुलेट होगा 18-19 के उपर ठीक है पिर उसके बाद आता है C.A.R. C.A.R. मतलब कैश एडिकेट रेशो अब कैश हम लोग अनुमाल लगाते हैं कि हाँ अभी एयर खतम नहीं हुआ हमारा बुक्स आफ अकाउंट प्रिपेर नहीं हुआ है बट हम लोग एक इस्टिमेट रेडि करते हैं कि हाँ youngerENT लोग पर इंड अंड अफ दे रहा ने वाला है तो टो क्या करेंगे एक इसको बोटें एप्रॉक्सिमेटल लॉमांट हम इसको मानके चलते औहें पिर रिवर्स रेपो runtime क्या है अब आप सोच रहं ? रपो रेढ का। रिवर्स रपो रेढ क्या है,. तो रपो है जैसे कि RBI बेंक को के डॉनेता लाता है । कभी आसा होता है, Facebook पया स्केल के ब्रिश मे टाँता है । कभी कभी ऐसि quadratic वर्ट सकती है, तो वो क्या करेगा अब रबी आई बैंकों से लोन लेगा इंद से पैसे लेगा ठीक है तो अब जो बैंक चार्ज करेगी जो बैंक रबी आई को चार्ज करेगी उसको बोलेंगे ग्षल से कम किया है थिक है यहां पर देखेंगे K идच्थमें आप से कितना बचितना बचा हुआ है फिर gomo open money operation अभिसने क्या होगा जैसे कि helicopter money के बारे में आप लोग सुन रहाँके न्यूज में अगर न्यूज देखते होंगे तो तो उसमें देखा होगा कि सब बात करें कि helicopter money Visa हेलिकॉप्टर मनी होती क्या है कि RBI ऐसे पैसे छापे ठीक है पैसे छापे कुछ पैसे छापे जो की पब्लिक जो गरीब तबका है उनके तक बहुत सके अब उन तक जब पैसे पहुचेंगे तो हमारे कंट्री में जो एकोनोमिक क्राइस बोल रहा है आने वाली है वो नहीं क्योंकि इससे क्या होगा मार्केट का सर्कुलेशन चलते रहेगा जब पबली के पास पैसे रहेगी तो वो खरीदना स्टार्ट करेगी समानों को लेना स्टार्ट करेगी बेचना स्टार्ट करेगी तो इससे क्या होगा एक बैलेंस मेंटेन हो ठीक है इसी को बोलते हैं थीक है नेशनल थीक है एंब एफसी एक 1956 अब यह जो एक्ट आए इसमें क्या हुआ पहले बहुत सारे लोग ऐसे होते थे जो बीसी लेते थे बीसी भरवाते थे और फिर पाद में पैसे लेके वह भाग जाते थे तो आर बी आई के पास कंप्लेन आने लगी तो आर बी तो ज यह भी एक्ट किसके अंडर में बना आर बी एक्ट 1934 में ठीक है इसका प्रावधान दिया गया था अब इसमें यह बोला गया कि जितने भी शेर स्टॉक है सिक्योर्टी यह सब यह सब आएंगी एंब एफसी एक 1956 में लेकिन इंडस्ट्री और एग्रिकल्चर यह दोनों ज नहीं आएंगी क्योंकि आप सबको मालूम होगा कि एग्रिकल्चर हमारा प्राइमरी सेक्टर है हमारी जो इकनोमी है वह एग्रिकल्चर और इंडस्ट्री पे डिपेंडेंट है तो यह इंक्लूड नहीं होगा जितने भी प्राइमरी सेक्टर की चीजे होती है वह एंब ए इसमें आप लोग डिमांड डेपॉजिट नहीं कर सकते हो, ठीक है, डीडी जिसको बोलते हैं, आप नॉन बैंकिंग में डीडी नहीं कर सकते हैं, अब डीडी होता है, कभी आपने देखा होगा, स्कूल का फॉर्म भरा होगा, या फिर कॉंपेटिटिव एक्जाम का फॉर्म नहीं कर सकते हो, ठीक है, फिर नो चेक इशू जैसा कि मैंने पहले ही बोला कि इसमें चेक इशू नहीं किया जाता है, फिर इसमें क्या होता है, डबल कंट्रोल, इसमें क्या होता है, डबल कंट्रोल होता है, पहला तो एक आर्बियाई का होता है, और दूसरा क्या होता है, जो non banking के जितने भी होते हैं, heads उनका इससे control होता है, फीर इसमें बोला है no RBI control, ठीक है, RBI का control कैसा होगा, वो इसको सी monitor करेगा, इसके अंदर अगर आपका पैसा कोई लेके भाग जाता है, आपको नहीं return देता है, तो वो सब RBI का lookout नहीं है, यहीं पर अगर आप bank में, जैसे कि लेलो SDFC बैंक में आप डेपॉजिट करते हो और SDFC बैंक दिवालिया होगी, ठीक है, तो क्या, RBI अब क्या करेगा, RBI के अंदर ये रजिस्टर है, और ये एक बैंक है, तो RBI क्या करेगा, जितने भी अमाउंट पब्लिक के उसने डिपॉजिट लिये थे, RBI अब उनको पैसे देके बहां से, या फिर दूसरे बैंकों में, वो जो SDFC का अकाउंट था, उनके बैंक होल्डर जितने भी थे, जितने भी कस्टमर थे, उनका अकाउंट ट्रांसफर करेगा, और फिर उनके पैसे देगा, लेकिन नॉन बैंकिंग में, ऐसा RBI बिलकुल नह ठीक है, next हम लोग देखते है, types of company, types of company में कौन सा, जो non banking sector में company आती है, उसको हम लोग देखेंगे, ठीक है, पहला AFC, assets finance company, अब बहुत सारी company ऐसी होती है, जो assets के उपर finance कराती है, assets मतलब क्या, जैसे कि हमारा land हो गया, machinery हो गया, ठीक है, उसके उपर वो क्या करती है, finance करती है, फिर दूसरा आता है, LC, loan company, जो loan company होती है, वो भी क्या होती है, non banking sector में आती है, फिर IC, insurance company, insurance company भी जो होती है, वो भी non banking sector में ही आती है, ठीक है, अब जैसे कि किसी का policy निकालते हैं, हम लोग insurance देखते हैं, कितने time का आपका term insurance है, life insurance है, यह सब है, तो क्या होगी, non banking sector की यह संस्था होगी, ठीक है, फिर इसमें कुछ restrictions है, इसमें restrictions क्या क्या है, rules on public deposit, जो public deposit का rule है, यह उसको matter करता है, कि आप public से ज्यादा पैसे नहीं ले सकते हैं, ठीक है, नहीं तो पहले ऐसा होता था कि बहुत सारे पैसे ले ले ल जाते थे, पैसे ले के चंपत हो जाते थे, फरार हो जाते थे, और पता ही नहीं चलता था, पब्लिक का पैसा क्या कहा, तो इसमें restrictions होते हैं, ठीक है, rules on public deposit, फिर दूसरा है, 12 to 6 months or more, मतलब जो deposit है, या फिर जो बैंक है, यह जो company है, इनका 12 से 60 महिने तक ही यह deposit ले सकते है उससे जादा यह नहीं ले सकते है, सपोज आपका life insurance का company आपने किसी को insurance policy sell किया, तो वो जो policy है, उसका जो premium आता है, वो 12 से 70 महिने के अंदर आपको pay करना होता है, ठीक है, 12 to 61, फिर no deposit from NRI, अब जो non-resident of India है, उनको यह जो non-banking sector है, वो इनमे deposit नहीं कर सकते हैं, और अगर deposit भी करेंगे, तो इनको accept नहीं करना है, ठीक है, फिर हम लोग यहाँ पर देखेंगे, money multiplier, money multiplier, अब इसको calculate कैसे करते हैं, यह मैंने chart बनाया है, हो सके तो आप लोग pen और book लेके बैठिए, यह जितने भी chart है, जितने आप से बनाते रहिए, ताकि आप लोग के revision में आपको help मिलते हैं, ठीक है, पहले इसमें दिया है major, coins and currency with public, ठीक है, फिर commercial bank and post office, ठीक है, narrow money और broad money, narrow money मतलब, narrow money और broad money, narrow money की छोटे level पर हम लोग जो deposit करते हैं, या फिर जो base पर हम लोग deposit करते हैं, ठीक है, broad money वो होती है, जिसको बहुती बड़े level पर हम उसको deposit करते हैं, और फिर वो money को देखते हैं, ठीक है, पहला आता है demand deposit, इसको calculate करने के लिए, चार, यह M stand for money multiplier, ठीक है, चार तरह से इसको calculate करते हैं, हम लोग, M1, M2, M3 and M4, ठीक है, पहला हमारा demand deposit, फिर time deposit, फिर demand deposit of saving account, फिर time deposit, ठीक है, यह जो demand deposit है, फिर time deposit है, एक है commercial bank का, और फिर दूसरा जो demand deposit और time deposit है, वो है post office का, तो M1 calculate करने के लिए, हमारे पास चाहिए, commercial bank में चाहिए, demand deposit, yes, वो accept करेगा, वो M1 में count होगा, time deposit in commercial bank, yes, यह वो भी accept करेगा, ठीक है, currency और points जो होती है, public के पास, यह उसको भी accept करेगा, तो यह से क्या calculate करेंगे हम लोग, M1, लेकिन, इसमें जो post office के होते है, demand deposit और time deposit, वो नहीं calculate होगे, तो यहापर मैंने cross किया है, इसको आप लो और अपने book में note down कर लीजिए, फिर M2 calculate करने के लिए, इसमें क्या करते हैं हम लोग, demand deposit करते है, जिसको कासा बोलते हैं हम लोग, demand deposit, time deposit, फिर इसमें post office का जो demand deposit हो accept, नहीं किया जाएगा, फिर यहापर time deposit accept किया जाएगा, ठीक है, फिर उसके बाद में M3 का count हम लोग ऐसे क करेंगे, कि demand deposit और public currency यह दोनों accept करेंगी, ये इस, और फिर demand deposit और time deposit, post office का demand deposit और commercial bank का time deposit यह दोनो accept करेंगी, ठीक है, फिर post office का time deposit और demand deposit accept नहीं करेंगी, फिर M4 में हम लोग calculate करेंगे, M4 मतलब यह सारे deposits को except करेंगी, ठीक है, जितने भी deposit है यह सारे deposit को accept करेगी यह चीजे याद रखना यह हो गया हमारा बल्ली मुल्टिप्लायर इसे question आते हैं तो आप लोग एक बार यह table को अच्छे से देख लीजिएगा फिर types of ATM अब इसी में हम लोग दूसरा देखेंगे types of ATM ATM के जो type होते हैं पहला होता है white ATM दूसरा brown ATM तीसरा bank ATM पहला जो white ATM होता है इसमें क्या होता है bank का logo नहीं होता है ठीक है ब्राउन ATM किसको बहुते हैं जिसमें bank का logo होता है ठीक है bank का logo होता है उसमें बहुत सारे posters pictures होते हैं वहाँ पे सबनाम बगेरा bank का होता है इसको ruled और governed कोई third party करता होता है management जो उसका होता है वो किसी third party के हाथ में होता है ठीक है third party क्या होता है service provider होता है suppose यह एक type का franchise होता है आपने किसी अच्छा सा bank है SBI उसका एक franchise open किया है ठीक है franchise में क्या होगा वहाँ पे logo वगेरा हर एक चीज रूल वगेरा जो भी होगा वो SBI का होगा लेकिन जो management महां का जो service होगा service providing का पावर होगा वो आपके हाथ में होगा आप सी service देंगे आप अपना logo या फिर कुछ वहाँ पे एडिंग वगेरा नहीं कर सेते उसको हम लोग क्या बोलते है नहीं होता है इसमें जो पूरा control होता है सब control किसके हाथ में होता है जिस बेंक का murmur है उस बैक के हाथ में आप बैग में जाते होगी देखेंगे बाहरी एक अम रहता है तो वह सारे जो एक होते वह बैंक एटीम होते हैं ठीक है विर हम यहां पर देखेंगे Other Banking Sector 閨 a banking sector में उद्धsyकトर उसमें क्या कारते है Small penguin bank Small bank payment ठीक है? यह जू Smallня payment bank आपने देखा होग त्य। Paytm टाइप के देखा ? A-Tel bank, Voda Phone bank यह सब जो है यह क्राइज होते है Small payment bank तो इसमें पहला condition क्या है small end payment bank कि 100 करोर का capital आपके पास होना चाहिए ठीक है 100 करोर का capital होना चाहिए और इसके promoter है वो कितने होने चाहिए 40% ठीक है promoter कितने होने चाहिए 40% फिर other investor कितने होने चाहिए 10% other investor जैसे कि अभी कोई company है suppose कोई company है आपको उसमें invest करना है तो 100% total होता है कोई भी shares का कोई भी company का तो अपने 10% उसमें invest किया है ठीक है उसमें investor कितने होने चाहिए total 10% होने चाहिए फिर small bank को हम लोग देखेंगे small bank का क्या है इसको 10 साल का experience होना चाहिए इस sector में small bank को run करने के लिए कितने साल का 10 साल का experience होना चाहिए प्लस 15% यह loan देने के लिए eligible होना चाहिए किसको public को ठीक है 15% यह चीजे ध्यान देना फिर इसका 25% ब्रांचे जो है अर्बन रूलर एरिया में होना चाहिए ठीक है जो अर्बन रूलर एरिया है वहां पर इसका कितना ब्रांच होना चाहिए 25% फिर आते हैं थर्ड payment bank में इसमें deposit not more than one lakh जैसे कि इसमें हम लोग जो deposit करते हैं small payment bank में इसमें एक लाग से ज्यादा आपका deposit नहीं होना चाहिए फिर can provide internet banking यह provide कर सकता है क्या internet banking को provide कर सकता है जैसे कि पेटियम देखा होगा आपने वो क्या है एक तरक से internet banking है लेकिन यह किसी को लोन नहीं दे सकता है payment bank loan नहीं दे सकता है फिर last हमारा बसता है financial inclusion वित्तिय समावेशन इसमें क्या होते है इसमें जैसे की scheme निकालते प्रधान मंत्री जन्धन योजना में क्या है सबके खाते में आकाउंट पर पैसे जाते कुछ प्रधान मंत्री जन्धन योजना के ताहर पेंशन वगेरा जो जाते हैं अबो 60 यह तो वह सब इसमें इंक्लूड होते इस तरह की जो भी स्कीम साती है वह किसमें आती है फाइनेंशल इंक्लूजन में ठीक है तो यहां से हम लोग आज बैंकिंग और नन बैंकिंग को खतम करते हैं इसको यह रिवीजन के तहर्त एक लेक्चर बनाए गया है छोटा सा है अदर्वाइस यह बैंकिंग सेक्टर बहुत ही बड़ा च स्ट